साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ओनलाइन इस्टिटूट निसांत ग्यान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैंने तिनुपाद धिया है आप सभी साथियों का स्वागत करता हूँ, विननदन करता हूँ आज के अपने इस वीडियो में मित्रों बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो दे रहा हूँ और मैं आपसे माफी चाहता हूँ कि मैंने कहा था कि VPSC PRT का वीडियो एक दो दिन में दे दूँगा लेकिन आज यह 15 दिन लेट हो गया है उसके लिए मैं आपका मतलब की माफी चाहता हूँ तो आज कुछ मैं सही हुआ हूँ तो मैं आप तक यह वीडियो पहुचा रहा हूँ और उम्मीद करूंगा कि आप लोग यो है हमारी वीडियो चको देखेंगे और इसे कहीं न कहीं आपको जरूर लाब होगा तो चले मित्रों आप सभी लोग हमसे लगातार यह समान को कर रहे थे कि भाईया बिहार में प्राइमरी सिच्छक बनने के लिए जो स्लेबस है स्लेबस को तोड़ करके कहां से कितना कोईस्टन आ सकता है उस पर आप एक वीडियो बना दीजिए पूरा खाका तयार मैंने कर लिया है और इस पूरे खाके को 150 कोइस्टन को तोड़ तोड़ करके बताउंगा और किस प्वाइंट पर कितना मेहनत करना और कहां से मेहनत करना है सब चीजे आपको बताउंगा तो चलिए इस वीडियो के शुरूआत करते हैं उसके पहले मैं यही कहूंगा वीडियो को पहले ही आप लाइक कर दीजिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे प्रभावित हो लाभानवित हो और अपने भविस्य को उजल वनाने में हम उसका थोड़ा सा भी सयोग कर पाएं चले मित्रो सबसे पहले बात करते हैं आप लोग किसका समेश्टर का आज आना चाहिए अगर आपका प्रफ समेश्टर का रिजल्ट आ गया है तो टीरी कोर में आप समलित हो रहे हैं मित्रो बात करते हैं इसमें कोश्चनों की संध्या कोश्चन 150 आते हैं और एक कोश्चन एक नंबर का होता है ठीक है और एक कोश्चन एक मिनट क भी होता है, टोटल धाइ घंटे आपको मिलता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, निगेटिव मार्किंग नहीं है, बिना निगेटिव मार्किंग के आपको पेपर देना है, ठीक है, उसके बाद चलिए मित्रों बात करते हैं, इस पूरे PRT के सिलेबस को बाटा गया है, दो प और उसके बाद इंगलिस, उर्दू, संस्कृत कुछ भी आप ले सकते हैं, तो हिंदी इंगलिस मैं मानता हूँ कि ज्यादा तर बच्चा हिंदी इंगलिस वाला होगा, तो इंगलिस के 8-9 question आएंगे, हिंदी के 21-22 question आएंगे, टोटल 30 question आएंगे, इस 30 question का 30% अर्थात 9 mark आ आप इसको ignore करके भी चल सकते हैं, 9 number आप आसानी से पा जाएंगे, इसका merit में कोई अस्थान नहीं होता है, merit में इसका number नहीं हो आजाएगा, अब आएए चलते हैं मित्रों, 120 number वाले segment पे, सबसे पहले मैं बता दू, जो बच्चा ये पूछता है कि भईया TRE 4 में 120 number में कि 55 number गई थी, इस बात को ध्यान रखिएगा TRE 2 में वही कटाप 89 number पे जाके रुकी है, TRE 3 में ये कटाप और बढ़ेगी, तो TRE 4 की बात करें मित्रो, TRE 4 में primary की जो वेकेंसी आ रही है, उसमें जो है 70-80,000 वेकेंसी नहीं है, 25-30,000 वेकेंसी है, आप लोग अपने target को 90 से उपर ही मानके चलिएगा कि 120 में 90 number आपको हर हाल में पाना है, मैं बताता हूँ, 120 में 90 number पाना कितना आसान है, कैसे कैसे, किस रणनीती के तहता आप आ सकते हैं, मित्रो जो 120 number है, 120 number में एक topic है, गणित और रिजिनिंग का, मित्रो गणित और रिजिनिंग जो है 30-35 question आपको मैत और रिजिनिंग के देखने को मिलने वाले हैं, और जो 30-35 question है, मित्रो गणित और रिजिनिंग की, एक question बहुत है, ज़्यादा hard नहीं होते हैं, और ऐसे भी question नहीं होते हैं, आप इसे कर नहीं पाईएगा, अगर 30-35 question आते हैं, तो 25 question, 22, 23-25 question आप आसानी से बना पाए अगर आप rhyme में रहेंगे, rhythm में रहेंगे, लगातार, गणित को लगाते रहेंगे, रिजिनिंग को हल करते रहेंगे, तो नहीं इसी तोर पे 25 question आप 30-35 question में 25-30 question तक पहुच सकते हैं, गणित और रिजिनिंग का, अब देखें मित्रो, गणित कितने question का आता है, गणित 15-20 नमबर का आएगा, और जो रिजिनिंग आएगी, 10-15 नमबर की आएगी, मैं इस वज़े से इसको variance लेकर के चल रहा हूँ, क्योंकि कभी-कभी गणित जादा आजाती है, कभी-कभी arithmetic रिजिनिंग भी गणित में जोड़ दिया जाता है, इस वज़े से 15-20 नमबर की गणित जाएगी, और 10-15 नमबर की रिजिनिंग आएगी, मैं तो गणित किस लेवल का आएगा, क्या primary का किताब ही, एक से 5 तक का आपका question आएगा, नहीं बिल्कुल नहीं, आपने जिस नियूनतम अहरता के साथ आपने form डाला है, उस नियूनतम अहरता तक आपसे गणित पूछी जाएगी, आपसे लेकिन 10-15 तक की गणित 100% आपसे पूछी जाएगी, तो आपको NCRT की, मित्रो ध्यान रखिएगा, जो NCRT का book होता है, जितने भी question आपको यहाँ पे बनने वाले BPSC, TRE में, इस सभी question NCRT के topic से बनते हैं, देखिए, NCRT के topic से बनेंगे, कोई जरूरी नहीं NCRT की उसी book से बनें, नहीं, NCRT के topic से बनेंगे, उस topics से related, सारे मतलब थोड़े अच्छे level के भी question बन सकते हैं, इसलिए आपको YouTube का सहारा लेना चाहिए, इन चीजों में, NCRT के जितने भी class 1 से लेकर के 10-1 तक के topics हैं, उस topic से आपसे question बनेंगे, गणित के लिए arithmetic के बनने वाले हैं, advanced के नहीं बनेंगे, arithmetic का मतलब लाभान, percentage, number system, उसके बाद profit loss, और simple interest, चक्रुद्धी ब्याज, चक्रुद्धी मिसर्धन, उसके बाद work and time, चाल समय दूरी, इस सभी जो question है, normally जो one day exam में पूछे जाते हैं, निशित तोर पे आप इसे कर सकते हैं, आप किसके वीडियो को देख करके आप पढ़ें, तो मैं बताऊंगा, अंकित भाटी सर, रोजगारवी थंकित पे, अंकित भाटी सर, 125 पुरानी वीडियो, जो whiteboard पर उहोंने पढ़ाया है, एक-एक topic, एक-एक subject को, मतलब arithmetic को पूरे अच्छी तरीके से पढ़ाया है, number system के भी profit loss को भी पढ़ाया, percentage को भी पढ़ाया, आप वहाँ से follow कर सकते हैं, अंकित भाटी रोजगारवी थंकित चैनल पे, आप जा करके, पुरानी 125 वीडियो को देख सकते हैं, बहुत बेतरीन पढ़ाया है, बाकि आपका जिसका अच्छा लगे, उसका देख सकते हैं, मैं कुछ कहने रहा हूं, उसके बाद reasoning की बात करते, reasoning 10 से 15 question आने वाले हैं, reasoning बहुत आसान आएगे, बहुत ज्यादा कठिन reasoning नहीं आएगे, आप reasoning कर लीजिएगा, reasoning के लिए भी मैं यही कहूंगा कि किसी भी teacher को आप follow कर लीजिए, reasoning playlist आप click कर लीजिए, जो reasoning के ranking topic है, जो main main topic है, reasoning के calendar है, ranking है, घान है, cube है, यह सभी जो, मतलब normal topic है, यह सब चीज़े आप पढ़ लीजिए, और किसी भी teacher से आप पढ़ सकते, कोई विशेश teacher की इसमें आवस्यक्ता नहीं है, बस इसमें आपको practice की आवस्यक्ता है, कुछ लोग पूछेंगे practice कहा से करें, practice के लिए भी book की ज yari अगर आप करेंगे, तो 25 question आप निकाल ले जाएंगे, यहां से, उसके बाद बाद करते हैं, अगला segment GK का होता है, जिसमें current affair और social studies मिला करके आपको 60-65 question देखने को मिलेंगे, एक बहुत बड़ा topic है, और बहुत बहतरीन topic है, जिसमें आपको जादा मेहनत करने की आवस सकता है, और यही जो है, आपकी सफलता का मार्ग भी प्रसस्त करेगा, ठेक है, इसमें आपको लग करके पढ़ाई करनी पड़ेगी, 60-65 question वाले, जो GK का segment है, आपको कैसे पढ़ना है, आईए मैं बात करता हूं तो, सबसे पहले हम बात करते हैं, current affair के लिए, current affair पिछले TRE TRE 1, TRE 2, दोनों में देखा गया है, आपका जो question आ रहा है, 10-15 question तो हर हाल में, दोनों paper में देखने को मिला है, तो current affair आप बहतरीन तरीके से अभी से तयार करते रहिए, आप कहां से तयार करेंगे, तो कुमार गौरोग सर का current affair, उतकर स्कलासिक पे, उससे बहतरीन current affair, current affair की class से देख लेंगे, निशित तोर पे आपको पढ़ने पढ़ना चाहिए, current affair की tension आप छोड़ दीजिए, और आपको पढ़ाते भी है, practice भी कराते है, आपको वही से पूरा हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद 10-15 नंबरे हो गया, उसके बाद बात करते है, social study आपका 50-55 नंबर का आने वाला है, 50-55 नंबर के social study में क्या क्या आने वाला इस बात की धाने के, social study में आपकी जोगर्फी सबसे जादा आई है, दोनों बार मैंने देखा है, दोनों बार आपकी जोगर्फी जादा आई है, जोगर्फी 20 नंबर के करीब आई है, जोगर्फी आपको प यंसी आर्टी के टॉपिक्स दिये गए हैं, जैसे यंसी आर्टी के टॉपिक्स में अगर कहीं गरह दिया गया है, निसी तोर पे गरह में अगर थोड़ा सा उन्होंने समझाया है, तो गरह के पूरे टॉपिक को आपको समझना है, देखिए, यंसी आर्टी से केवल आपको ट टॉपिक दिया गया, उस टॉपिक को आप परसोनल यूटूब पर सर्च कर लीजिए, अच्छे टीचर आपको मिल जाएंगी उस टॉपिक को आप कम्प्लीट कर लीजिए, जोगर्फी के लिए आप चैहे जिससे पढ़ सकते हैं, मैं टार्गेट वित आलोग के आलोग सर का विडियो है, मैं वहाँ से पढ़ा हूँ कभी, तो आप उनको भी देख सकते हैं, बाकि आप जिससे भी पढ़ना चाहते हैं, रोजगार्वी थंकित पे भी एक टीचर पढ़ाते हैं, अंकित चोधरी नाम से पढ़ाते थे, अभी वो अलग हो गए हैं, तो आप उनका भी विडियो देख सकते हैं, मतलब बेसिक जोगर्फी के लिए, ऐसा नहीं है कि आप जोगर्फी के बासा बन जाए और उसके साथ साथ जो लुशेंट की जोगर्फी है, आपको इसको पूरा पढ़ लेना है, तीन से चार बार लुशेंट की जो गर्फी पढ़ लेना है, लु पढ़ने का तरीका मैंने बता है कैसे पढ़ना ठीक है जोगर्फी आपको समझ में आ लिए या तो आप खांसर का रिकार्डेट वीडियो ले लिजिए खान गुलोबल एश्टी से एप से पूरा पढ़ लिजिए उन्होंने फांडेशन पढ़ाया है बहतरीन पढ़ाया है प उसके बाद बात करते हैं हिस्ट्री भी 15 से 20 के बीच में आएगी 16 17 कोष्टन आते हैं तो हिस्ट्री में ज्यादातर कोष्टन कहां से आएगे हिस्ट्री में ज्यादातर कोष्टन आपका मॉडर्न हिस्ट्री और आई एन्यम से पूछे जाएंगे अगर 17 18 कोष्टन आपक आपको किसी भी teacher का इस्तेमाल, मतलब किसी भी teacher को follow जरूर करना है, क्योंकि जो ये history होती है, history को बहतरीन तरीके से पढ़ने के लिए किसी एक teacher को follow कर लिजिएगा, मैं इसके लिए भी खांसर को advise करूँगा, खांसर का recorded advice आप history का ले करके पढ़ लिजिए, लेकिन इसके साथ मैं दुबारा से बोलूगा, कि NCIT को आपको जरूर पढ़ना है, NCIT के topics को जरूर पढ़ना है, NCIT के topics में कुछ लोग कहता है, या word history आएगा को नहीं आएगा, एक से दो question word history वे आ जाएगा, अब एक से दो question की word history के लिए आपका अच्छा 90th की word history पढ़िए, मैं नहीं कहता ह पढ़िए, कोई जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ, आप class 6 to 10 एक बार तो आपको इती हाँ, जरूर पढ़ना चाहिए, ठीक है, ज्यादा मेहनत, आपको 1757 से लेकर के 1947 तक करना है, ठीक है, उसके साथ साथ 1600 से लेकर के जो तमाम company आई हैं, उस पर आपको पढ़ाई कर लेना है medieval history, normal पढ़ लेना है, एडूटेरिया का medieval history मैंने बताया है, medieval history में एडूटेरिया, प्रविन कुमार जी का जो वीडियो है, बहुत बेहतरीन है, playlist है, एडूटेरिया, प्रविन कुमार, medieval history डाल दीजेगा, आजाएगा, वही काफी रहेगा, और ancient history भी उनका ही काफी रहेग और इस वाली history को 1757 से लेकरके 1857 वाली क्रांती और 1947 तक की इतिहास को, इसके लिए आप जो है खांसर को फालो कर सकते हैं, ठीक है, बस इतना आपको करना है, NCRT जरूब पढ़ना है, उसके बाद बात करते है, political science के, दस question आएंगी, political science में आपको कुछ भी जादा extra नहीं कर करके, आप निशित तोर पे 10 question में 7-8 question सही कर ले जाएंगे, बहुत basic political science आता है, 2-3 question, NCRT के पूछे जाएंगे, जो की आपके जो है, कथान पर निर्भर करेंगे, लोगतंतर क्या होता है, लोगतंतर की सजीवता क्या होती, ऐसे question पूछे जा सकते हैं, उसके लिए आपको NCRT पढ़नी चाहिए, तो 20 question जोगर्फी के, 15 question हिस्टी के, 10 question political science, economics के 1-2 question आएंगे, इसके लिए कोई जादा दाड़ भाग नहीं करना है, वो आपके जो है, current affairs related economics से आते हैं, तो इसके लिए कुछ अलग से आपको नहीं करना है, यह नहीं कि economics का कोई अलग से ही class लेकर के बाकी जो static आता है, static current affairs जो होता है, आप अगर current affairs पढ़ते हैं कुमार गवरो सरसे, static को पढ़ाते रहते हैं, आप उनसे पढ़ लिजेगा, नहीं तो आप static जो पढ़िएगा, lucent के बीछे जो static दिया गया है, उस static को भी आप पढ़ लिजेगा, वो बहतरीन रहेगा, कोई अलग से इसमें static बहुत बड़ा बड़ा नहीं तुछा जाएगा, ठीक है, इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा, कुछ लोग कहते हैं, भी या BPSC जो civil service का पुरूवर, previous year paper है, घटना चकर का, क्या उसको पढ़ना चाहिए, इतना पढ़ने के बाद, जी मैं बिलकुल कह होंगा, आपको, जैसे आप history खतम करते हैं, तो आपको BPSC के घटना चकर का जो पुर्वान लोकन है, आपको उसके question को एक बार देख लेना है, एक बार ठिक लगा लेना है, क्योंकि वही सब question घूम घूम करके BPSC के TRE exam में पूछे जा रहे हैं, ठीक है, मेरी बात होंगे, इसको जब जरूर कर लीजिएगा, उसके बाद जो तीसरा सेग्मेंट होता है, पहला सेग्मेंट गणिदरीजनिंग का हो गया, तीस-पैंथीस question का, दूसरा सेग्मेंट करेंट अफेर का 10-15 question का, social studies में history, political science, economics और वीविद का 50 question लगभग इसका आगया, उसके बा आप बहतरीन तयारी करना चाहते हैं, मतलब 25 question की तयारी, full plan में करना चाहते हैं, तो विज्ञान के लिए भी आप खांसर को पढ़ सकते हैं, अगर खांसर की वीडियो जो आपको लंबी लगती हैं, जैसे कुछ लोग कहेंगे कि विज्ञान में किस topic को ज़्यादा पढ़े देखें, सबसे ज़्यादा जो question विज्ञान के आएंगे, वो आपके biology और physics से आएंगे, chemistry से कम question आते हैं, सबसे ज़्यादा मेहनत आपको physics वाले जो सुरुगात के chapters होते हैं, मात्रक बगएरा, सदिसरासी, अदिसरासी, गती, चाल, बल, इस सब पर कर लेना है, थोड़ा स view बना लेना है, उसके बाद जादा तर question biology से पूछे जाएंगे, chemistry से कम question पूछे जाएंगे, इसके लिए भी आपको एक बार NCRT के topics देखने के लिए book खरीदना पड़ेगा, नहीं, आप NCRT के topics को देखने के लिए आप online भी देख सकते हैं, NCRT की book से, अब NCRT की book online कैसे द जानकारी इसकी नहीं होती है, ठीक है, तो मीद करता हूँ, आप लोग समझ पाएं हैं कैसे आपको तयारी करनी है, ठीक है, आपका जो preference book होना चाहिए, ओ NCRT होनी चाहिए, preference book, अब कुछ लोग ए बोलता है, कि मुझे जो है, क्या नाम है, बिहार की NCRT पढ़नी चाहिए, अब बिहार की भूकों को मैं देख रहा हूँ, जादा से जादा 15-20% का ही अंतर है, इसके लिए आपको बिहार की NCRT आप नहीं पढ़े हैं, आप सीना ठोकी नहीं पढ़े हैं, आम तो अगर बरबाद हो गए ना, कुछ नहीं, 10-15% का जो अंतर है आपको basic चीज़े आती ह कुछ हलक से उसमें करने की जरूत नहीं, अगर हाँ आप पढ़ना चाते हैं, ता पहले NCRT को पढ़ लिजेगा, उसके बाद, यह CRT के जो e-lots बिहार का जो application है, chrome से आपको chrome से नहीं मिलता है, e-lots बिहार आप सर्च करेंगे, google पे, chrome पे, ता आपको पहला website मिल जाएगा आपको यहां से बिहार या CRT की book मल जाएगी, आप वहां से book को भी थोड़ा सा सरसरी निगास से देख लिजेगा NCRT पढ़ने के बाद, जो बिहार या CRT है, कहीं नहीं दिया गया है, कि बिहार या CRT से question आएगा, उसमें NCRT दिया गया है, कि आपकी NCRT से question पूछा जाए ठीक है, और इस हवा में बिल्कुल मत रहिएगा, कि आपका जो है 80, 70, 75, 80 पे selection हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा, आपका selection 90 से नीचे किसी कीमत प्यार target मत लेके चलिएगा, 90 से उपर ही अपने target को fixation करिएगा, ठीक है, तो मिद करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आई है, वीडियो को share करिए, और चैनल पर पहली बार आते हैं, चैनल को subscribe करिए, और इसी तरीके से वीडियो ज मुझे जैसे जैसे समय मिलेगा, आप तक पहुचाता रहूँगा, ठीक है, तो आज मैंने बता दिया कि कौन, क्या, कहां से, कैसे पढ़ना है, ठीक है, इतना अगर आप कर लेते हैं, निशित तोर पे आप एक बेहतर condition में हो जाएंगे, और आपका selection स्योर साथ हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जब हमारे जैसो का selection हो सकता है, ता आपका भी selection 100% होगा, क्योंकि आप हमसे तेज हैं, आप हमसे जादा पढ़ते हैं आप हमसे अधिक बेहतर कर रहे हैं, मैंने बहुत सारी चीज़े इधर उधर किया हैं, लेकिन आप इधर उधर नहीं किया, आप मेहनत किया हैं, ठीक है, चलिए, आखरी लाइन यही बोलूँगा, आपके लिए motivation, कल Mother's Day था, मैंने देखा कि हमारे भी जितने बच्चे थे, इस्टेटस पर अपनी मम्मी का फोटू लगा हुए थे, भाई मम्मी का फोटू लगा करके, और मम्मी का मा के बराबर कोई नहीं वाला गाना लगा करके, आप Mother's Day celebrate नहीं कर सकते हैं, आप Mother's Day, Father's Day तभी celebrate कर सकते हैं, जब आप उनके सपनों को साकार कर देंगे, जिस दिन आप उनके सपनों को साकार कर देंगे, उस दिन आपके लिए Mother's Day बेहतर हो जाएगा, उनके लिए भी पुत्रटे संडे हो जाएगा, आपके लिए भी Mother's Day हो जाएगा, आपके लिए रियल मोटीवेशन आपके माता पीता हैं और कोई नहीं, आखरी लाइन, यही जजबा र आपको जरूर करना है, अपने साथियों तक आप इसे पहुचा दीजिएगा, जो भटक रहे हैं, देखें, कोर्स लेना सही बात है या गलत है, सही है, मैं उस पर नहीं मोलूगा, कोर्स लीजिए या मैं मोलूदीए, लेकिन आपको स्वाध्या जरूर करना है, क्योंकि कोर कोर्स भुत सारा बच्चा लेगा, 95% बच्चा कोर्स लेगा, और कोर्स से ही पढ़ेगा, 5% बच्चा जो इतर पढ़ाई करे गा, स्वाध्याय करेगा, जल सिया टीज पढ़ेगा, और BPSC के प्रिभीयस एयर पेपर देखेगा, और प्रेक्टि सेट करेगा, ओ बच्चा आगे जाएगे तेगा चलिए बहुत बहुत आवार वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत